Welcome dear student, welcome to Udaan Coaching Academy platform बच्चों। यस, तो बच्चों कंटिन्यू लेक्चर्स हमारे कंटिन्यू चलते रहेंगे। तो ये आज के क्लास में Motion in Straight Line lectures number 3 करने, करने वाले हैं बच्चों। यस बच्चों, myself Rajan Kotadia from Udaan Coaching Academy बच्चों। तो यस, जैसे आपका सबका रिस्पॉन्स आया कि सर लेक्चर्स कंटिन्यू स्पीड बढ़ा दीजिए, तो ये कम कम टाइम के गैप में कंटिन्यू लेक्चर्स आते रहेंगे बच्चों। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, बट अगर आपका कहीं ना कहीं बच्चों रिजल्ट में इंप्रूवमेंट आ रहा है तो ये लेक्चर्स कंटिन्यू हम लगातार करते रहेंगे बच्चों। इसके साथ में हम क्या होगा एड, ये सारे लेक्चर्स की DPP daily practice problem video के डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पे दिया होगा। और साथ में पहले स्टार्टिंग में हम पॉइंट कवर करवाएंगे, then क्या कवर करवाएंगे पीवाईक्यू प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के JEE और NEET के सारे पीवाईक्यू ये टॉपिक वाइज समझो। आज का जो बच्चों टॉपिक होगा क्या है सर, ये जो टॉपिक दिख रहा है इतने सारे टॉपिक है, सारे पीवाईक्यू कवर करवाए हैं बच्चों, ठीक है। तो ये जितने भी JEE और NEET के सारे पीवाईक्यू और साथ में डीपीपी आपको सोल्व तो करना ही है बच्चों, और साथ में लेक्चर्स की नोट आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, बराबर बच्चों। ठीक है, तो सबसे पहले क्या क्या होने वाला है सर, तो सबसे पहले बच्चों Average Acceleration, Acceleration क्या होगा वो देखेंगे ऑन, और स्पीड एंड वेलोसिटी तो हम average speed and average velocity तो लास्ट क्लास में बच्चों देख चुके हैं। तो आज के क्लास में इंस्टेंटेनियस स्पीड क्या होगी, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी क्या होगी वो देखेंगे, and then instantaneous acceleration, average acceleration तो देख चुके होंगे, and then instantaneous acceleration, and सारे पीवाईक्यू बच्चों कवर करेंगे, बराबर। तो सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सारे कवर करवाएंगे। अच्छा सर, तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। यस बच्चों, my self again Rajan Kotadia बच्चों, पूरी तरीके से कोशिश रहेगी कि भाई सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाए बच्चों। तो एक्सेलरेशन क्या होगा बच्चों, एक्सेलरेशन बच्चों नाम से पता चल रहा है कि सर एक्सेलरेशन क्या हो गया। तो देखो जो एक्सेलरेटर वर्ड होता है उसके बेस से एक्सेलरेशन आया। तो मान लीजिए बच्चों कोई कार बच्चों जा रही है, डायग्राम ठीक बनेगा नहीं बट तुम लोग कंसेप्ट पे ध्यान देना बच्चों, ठीक है। अब मान लीजिए सर यहाँ पे कोई कार जा रही है, बराबर, उसकी इनिशियल वेलोसिटी u है, इनिशियल वेलोसिटी क्या दिया, u दिया है, और बच्चों और कुछ टाइम के बाद स्पीड बढ़ के या कम होके जो भी है, और फाइनल वेलोसिटी हो रही है आपकी, फाइनल वेलोसिटी हो रही है v हो रही है, ओके। और यहां से स्पीड बढ़ाने, स्टार्टिंग की वेलोसिटी से फाइनल वेलोसिटी तक पहुंचने में टाइम क्या लगा बच्चों, टी टाइम लगा। क्या टाइम टाइम लगा, टी टाइम लगा। तो आपको पूछा सर Average Acceleration बता दीजिए, क्या बताइए बच्चों, Average Acceleration बताइए। तो एक्सेलरेशन का मतलब ये होता है बच्चों, एक्सेलरेशन फाइंड करना है, उसका सिंबल होता है ये स्मॉल ए से डिनोट करेंगे तो उसका सिंबल ये होता है फाइनल वेलोसिटी में से इनिशियल वेलोसिटी सबट्रैक्ट करना है और यहाँ से जो पहुँचने में, यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में वेलोसिटी यहाँ समझो 10 मीटर पर सेकंड था, यहाँ 30 मीटर पर सेकंड था, तो 10 से 30 पहुँचने में जो टाइम लगा वो टाइम से डिवाइड कर देना है। ये क्या आ गया, एक्सेलरेशन आ गया, बराबर। ये नॉर्मल एक्सेलरेशन आ गया बच्चों। अगर वेक्टर फॉर्म में लिखा तो मैं क्या लिख सकता हूँ, v माइनस यू अपॉन क्या होगा, टी हो गया। ये एक्सेलरेशन का फॉर्मूला आ गया। ओके, एक्सेलरेशन का यूनिट क्या होगा, देखो ये इसका ऊपर वेलोसिटी का यूनिट क्या होगा, मीटर पर सेकंड, नीचे टाइम का यूनिट क्या होगा, सेकंड। तो सेकंड सेकंड मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। एक्सेलरेशन आ गया, बराबर, ठीक है, ओके। एक सवाल सर सिंपल करवा दो और क्लियर होगा। मान लीजिए बच्चों यहाँ पे आपको इनिशियल वेलोसिटी दिया है सर 10 मीटर पर सेकंड दिया है, ओके, और फाइनल वेलोसिटी बच्चों मान लीजिए सर 30 मीटर पर सेकंड दिया है, बराबर। और यहाँ से बच्चों 10 से 30 तक पहुँचने में जो टाइम लगा उसको टाइम टी कहेंगे। तो एक्सेलरेशन बता दीजिए, तो एक्सेलरेशन क्या होगा बच्चों, मान लो ये 10 सेकंड हमको टाइम लगा, क्या लगा, 10 सेकंड टाइम लगा, और आपको पूछा एक्सेलरेशन क्या होगा, ओके, तो फाइनल वेलोसिटी माइनस बच्चों क्या होगा, इनिशियल वेलोसिटी अपॉन क्या कर देंगे, टाइम कर देंगे, सिंपल। तो फाइनल वेलोसिटी कितनी दिख रही, 30 दिख रही, इनिशियल कितनी दिख रही, 10 दिख रही है, तो 30 माइनस टेन कर देंगे, और टाइम यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में कितना टाइम लगा, तो 10 सेकंड लगा। तो एक्सेलरेशन क्या होगा, 20 बाई टेन, जीरो जीरो कैंसिल हो गया बच्चों, 2, यूनिट क्या बता दिया, मीटर पर सेकंड स्क्वायर बताया था, तो एक्सेलरेशन क्या आया, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आया, बराबर। अच्छा सर और एक सवाल करवा दो, तो मान लीजिए सर इनिशियल वेलोसिटी बच्चों कुछ सवाल, कोई कोई कार, चलो ट्रेन जा रही है, ठीक है, अब ट्रेन बच्चों जा रही है, उसकी इनिशियल वेलोसिटी u बराबर आपको दिया 18 किलोमीटर पर आवर, अब किलोमीटर पर आवर में दिया है, ओके, और यहाँ पे ट्रेन की फाइनल वेलोसिटी हो गई, कितनी हो गई सर, ये बच्चों 36 किलोमीटर पर आवर हो गई, और यहाँ से पहुँचने में कितना टाइम लगा, तो ये बच्चों टाइम लगा वन बाई टू मिनट लगा, कितना लगा, one by two minute, okay. और आपको पूछा एक्सेलरेशन बता दीजिए, क्या पूछे, एक्सेलरेशन बताइए। अब देखो ये किलोमीटर पर आवर में, ये मिनट में है, तो हम स्टैंडर्ड यूनिट में कन्वर्ट कर दे, कौन से मीटर पर सेकंड में, तो किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो 18 को, ठीक है, तो 1 किलोमीटर पर आवर में कितने मीटर पर सेकंड हो गए थे, 1 किलोमीटर पर आवर, एक किलोमीटर में क्या हो गया, 1000 मीटर हो गए, एक घंटे में क्या होगी, three six double zero second होगी, दो जीरो कट गया, ten by thirty six, ten by thirty six को इसको क्या कहेंगे, फाइव टू सा कह देंगे बच्चों, यहाँ पे क्या होगा, एटीन टू सा कर देंगे, टू टू कट हो गया तो five by eighteen metre per second, तो 1 किलोमीटर पर आवर में कितने मीटर पर सेकंड होगी, फाइव बाई एटीन होगी। तो इसको सिंपल कन्वर्ट कर सकते हैं, कितने से मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव बाई एटीन से। ये किसमें कन्वर्ट हो गया, मीटर पर सेकंड, तो आंसर क्या आ गया, 5 मीटर पर सेकंड। तो इनिशियल वेलोसिटी क्या होगी, मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट किया तो क्या ये 5 मीटर पर सेकंड आ गई। सिमिलरली बच्चों इसको 36 किलोमीटर पर आवर है, इसको कन्वर्ट करना हो तो 36 को कितने से कर देगा, अगेन 5 बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या हो जाएगा, 10 मीटर पर सेकंड हो गया। Okay, time one by two minute है, उसको और सेकंड में कन्वर्ट करें बच्चों क्या आएगा, 30 सेकंड हो जाएगा। ओके सर, और आपको पूछा एक्सेलरेशन पूछा, तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला भी आपको समझा दिया, v minus u upon t. Okay, तो फाइनल वेलोसिटी कितनी है सर, तो है 10 है। इनिशियल कितनी है बच्चों, तो 5 है। कितना टाइम लगा सर, तो 30 सेकंड लगा। तो 10 माइनस फाइव, फाइव बाई थर्टी, आंसर क्या आएगा sir, one by six metre per second square. ये सिंपल बच्चों आंसर आया एक्सेलरेशन का आया one by six metre per second square. ठीक है, अभी तो एक्सेलरेशन बात समझ में आई, average acceleration, final velocity minus initial velocity, उसको क्या कहेंगे, एक्सेलरेशन कहेंगे। अगर ध्यान दीजिए एक्सेलरेशन की वैल्यू प्लस कब आएगी, एक्सेलरेशन प्लस कब आएगा, अगर स्पीड बढ़ रही है, स्टार्टिंग में स्पीड कम है और फाइनल में स्पीड बढ़ गई तो ज्यादा स्पीड मतलब स्टार्टिंग स्पीड आपकी बढ़ेगी तब एक्सेलरेशन का कैसा आंसर आएगा, पॉजिटिव आएगा। और समझो ब्रेक मार दिया, समझो क्या मार दिया बच्चों, ब्रेक मार दिया तो स्पीड क्या होगी, कम होगी, स्पीड कम होगी तो एक्सेलरेशन क्या होगा सर, माइनस में रहेगा। क्या रहेगा, माइनस में रहेगा। तो स्पीड बढ़ेगी तो बच्चों एक्सेलरेशन पॉजिटिव कर देना है, स्पीड कम होगी तो एक्सेलरेशन क्या कर देना है, नेगेटिव कर देना है। ओके सर, ठीक है सर। अभी ओके, अभी बच्चों इंस्टेंट, अब देखो लास्ट क्लास में स्पीड देखा था, स्पीड देखा था तुम लोगों को पता है स्पीड बराबर क्या तुम लोगों ने पढ़ा था, स्पीड बराबर सर हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था बच्चों, डिस्टेंस अपॉन टाइम। ठीक है, ये एवरेज स्पीड थी, एवरेज स्पीड बराबर क्या होता था, जैसे मैंने तुम लोगों को बताया था भाई ए से बी तक अगर हमने 300 किलोमीटर बच्चों ट्रैवल किया होगा और ए से बी तक 3 घंटे टाइम लगा तो 300 बाई 3 तो हंड्रेड, हंड्रेड किलोमीटर पर आवर ये हमारी स्पीड आई, पर वन एन एवरेज I, one N average. कभी स्पीड हमारी बढ़ती होगी सर, कभी स्पीड कम होती होगी, कभी स्पीड बढ़ेगी सर, कभी स्पीड कम होगी, तो ये एवरेज स्पीड है। पर इंस्टेंटेनियस का मतलब क्या होगा, इंस्टेंटेनियस का मतलब बच्चों ये होता है कि सर मान लो बच्चों ये पॉइंट से जर्नी करना स्टार्ट किया और इस यहाँ बी पॉइंट पे समझो भाई इसको लगा हमको ये मान लीजिए 30 सेकंड टाइम लगा है, तो मेरी मान लीजिए मैं पूछूं सर 18वीं सेकंड में मेरी स्पीड क्या थी, कोई पर्टिकुलर पॉइंट पे मेरी स्पीड क्या थी, उसको कहेंगे इंस्टेंटेनियस स्पीड कहेंगे। समझ में आई बात तुम लोग को भाई? सी से डी तक ट्रैवल करना, बच्चा लोग ट्रैवल करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। यहां से बच्चों ये समझो कि भाई सर तीस एक मिनट टाइम लगा, एक मिनट बराबर क्या होगा सर, 60 सेकंड हो गया। तो मैं बोलूं तुम लोग को भाई मेरी 21 सेकंड पे स्पीड क्या थी, ये उस पर्टिकुलर पॉइंट पे स्पीड क्या थी, उसको कहेंगे इंस्टेंटेनियस कहेंगे। सर ने लेक्चर पढ़ाना स्टार्ट किया, 10 बजे तक से पढ़ाना 11 बजे तक पढ़ाया, सर ने लेक्चर ठीक ठाक पढ़ाया, बट अगर मैं बोलूं कि भाई 10 बजे और 31 मिनट और 10 सेकंड पे सर का लेक्चर्स कैसा आ रहा था, तो सर पका रहे थे, तो उस पर्टिकुलर पॉइंट पे कैसी बात हुई? तो पकाने की बात हुई तो उसको कहेंगे इंस्टेंटेनियस कहेंगे। बात क्लियर हो रही बच्चा लोग? ठीक है, तो इंस्टेंटेनियस बराबर क्या होगा? पर्टिकुलर पॉइंट पे क्या होगा उसको क्या कहेंगे? इंस्टेंटेनियस कहेंगे। ओके सर, तो अब देखिए इंस्टेंटेनियस स्पीड, पहले एवरेज स्पीड का अगर ग्राफ बताऊं तुम लोग को, तो बच्चों इंस्टेंटेनियस स्पीड ग्राफ से समझते हैं। देखो उसके पहले अगर मैं बताऊं तुम लोग को स्पीड का फॉर्मूला डिस्टेंस अपॉन टाइम जानते हैं। देखो ग्राफ से डिस्टेंस कैसे निकाल सके, तो देखो बच्चों वाई एक्सिस पे मैंने डिस्टेंस लिया, क्या लिया? डिस्टेंस को वाई से डिनोट कर दिया, तो ये वाई एक्सिस पे आपका क्या है? डिस्टेंस है वाई, और टाइम टी है अपना, तो टाइम ये टी, टाइम को टी से डिनोट कर दिया, डिस्टेंस को वाई से डिनोट कर दिया। अगर स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट तो कौन सा यूनिफॉर्म मोशन कहेंगे? क्या कहेंगे सर? यूनिफॉर्म मोशन कहेंगे। यूनिफॉर्म मोशन होगा तो स्पीड मेरी कांस्टेंट होगी, तो कांस्टेंट स्पीड होगी तो क्या होगा? इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस कवर करेगा। मान लीजिए एक सेकंड में 10 मीटर कवर किया तो एक दूसरी एक सेकंड में 10 मीटर ही कवर करेगा, तीसरी एक सेकंड में 10 मीटर ही कवर कर, कर, करेगा। इसको यूनिफॉर्म स्पीड कहेंगे। तो देखो ये मान लीजिए टी वन गैप और यहाँ टी टू टाइम है बच्चों, टी थ्री टाइम है, टी फोर टाइम है, ये डिस्टेंस टाइम इंटरवल आ गया। यहाँ डिस्टेंस बच्चों ये डी वन है, ओके, डिस्टेंस क्या डी टू है, डिस्टेंस डी थ्री है, distance D four, D sorry distance को वाई से डिनोट कर दिया, सॉरी डिस्टेंस को बच्चों Y one, Y two, Y three, Y four, ठीक है। अब देखो इक्वल टाइम में इक्वल डिस्टेंस, तो टी वन में वाई वन, टी टू में वाई टू, टी थ्री में वाई थ्री, टी फोर में वाई फोर, तो ग्राफ कैसा जाएगा सर? Straight Line जाएगा, ठीक है। ग्राफ कैसा जाएगा? Straight Line जाएगा। तो अगर मैं बच्चों बोलूं कि भाई ये T two and T four के बीच में स्पीड क्या होगी, जनरली स्पीड तो कांस्टेंट ही है, तो T two and T four के बीच में स्पीड क्या होगी, तो T two and T four के बीच में हम क्या बनाएंगे बच्चों? एक ट्रायंगल बनाएंगे, ठीक है, ये ट्रायंगल बना दिया। तो देखो ये क्या है, ये वाली दूरी, ये जो ये बच्चों है Y four minus Y two है, और यहाँ पे क्या है sir T four minus T two है। तो ग्राफ का स्लोप, स्लोप बोले तो ये बच्चों थीटा। अब देखो ये क्या होगा y2 two minus Y one, तो ये divide by T four minus T two, तो ये क्या बताएगा T two minus T four का बीच में स्पीड है। देखो इसका टेन थीटा निकाल दो, टेन थीटा का फॉर्मूला क्या होगा, ऑपोजिट साइड पर एडजेसेंट साइड होगा, तो टेन थीटा बराबर सामने वाली side y four minus Y two upon T four minus T two, ये क्या बताएगा स्पीड है। ऑपोजिट साइड अपॉन एडजेसेंट साइड, ये क्या बताएगा स्पीड बताएगा। अब देखो ये यहाँ अगर मैं बोलूं तुम लोग को T one and T two के बीच में बताऊं तो ये क्या होगा, ऐसा बनेगा, तो थीटा सेम आ रहा है हर जगह पे, क्या होगा थीटा सेम आ रहा है, थीटा सेम आ रहा है तो स्पीड क्या कांस्टेंट है। कांस्टेंट स्पीड को कौन सा मोशन कहेंगे, यूनिफॉर्म स्पीड कहेंगे। ये कौन सी यूनिफॉर्म स्पीड है। अगर स्पीड कांस्टेंट है तो हर जगह पे थीटा सेम जाएगा। थीटा सेम क्यों आ रहा है, क्योंकि ग्राफ Straight Line बन रही है। Straight Line तभी बनेगी क्योंकि यूनिफॉर्म स्पीड है।
पर सर नॉन यूनिफॉर्म स्पीड हो तो अगर मेरी स्पीड बच्चों कंटिन्यू चेंज हो रही है तो उसका ग्राफ कैसा जाएगा? तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस और यहाँ टाइम है, ये क्या दिया, टाइम दिया है, ओके। तो अगर स्पीड चेंज हो रही है, कंटिन्यू स्पीड बढ़ रही है क्या कम हो रही है, कंटिन्यू चलो स्पीड बढ़ेगी तो ग्राफ ऐसे जा रहा है। अब यहाँ पे हर जगह पे देखो थीटा क्या इंडिकेट करता है, तो इस इस जगह का स्पीड बता। अब देखो यहाँ का थीटा अलग है, यहाँ थीटा कम है, फिर थीटा बढ़ रहा है, फिर थीटा कंटिन्यू, देखो थीटा कंटिन्यू, थीटा की वैल्यू क्या होगी, कंटिन्यू लगातार बढ़ते ही जा रही है, थीटा बढ़ता जा रहा है, मतलब अब स्पीड यहाँ कुछ और होगी, यहाँ पे कुछ और होगी, यहाँ पे कुछ और होगी, यहाँ पे कुछ और होगी, तो हर जगह पे स्पीड बच्चों अलग अलग है। तो यहाँ पे पर्टिकुलर पॉइंट पे सर स्पीड फाइंड करनी है तो क्या करेंगे, तो यहाँ पे बच्चों इस जगह पे मेरे को स्पीड फाइंड करनी इतने से रीजन में, तो मैं क्या करूंगा, एक ये पॉइंट से पास होता है एक ट्रायंगल, छोटा सा ट्रायंगल बना दूंगा, ये ट्रायंगल छोटा जो टेंजेंट है छोटा सा ट्रायंगल बना दिया, क्योंकि इस जगह पे ये ट्रायंगल बनाना है जहां से टच होता है, ट्रायंगल बना दिया। उसके सामने छोटा सा डिस्टेंस उसको dy से डिनोट करेंगे, छोटा सा टाइम, क्योंकि यहाँ टाइम तो टी डी टी से, तो यहाँ थीटा बराबर क्या आ रहा है, देखिए इस जगह पे टेन थीटा बराबर बच्चों ये आ रहा है, क्या आ रहा है sir, dy upon D T आ रहा है, क्या आ रहा है बच्चों, dy upon D T. ये क्या कह रहा है, देखो छोटे से टाइम में छोटा सा डिस्टेंस कवर कर दिया, इस जगह पे क्या टेन थीटा बताएगा, मल्टीप्लाई इस पर्टिकुलर पॉइंट पे वेलोसिटी स्पीड बताएगी, इस जगह का थीटा अलग होगा, यहाँ का थीटा अलग होगा, तो हर जगह स्पीड चेंज हो रहा है, स्पीड चेंज हो रहा है, तो पर्टिकुलर पॉइंट पे स्पीड फाइंड करना उसको तो इंस्टेंटेनियस स्पीड कहेंगे। तो इंस्टेंटेनियस स्पीड फाइंड करने के लिए बच्चों ये फॉर्मूला होता है dy upon D T. हालांकि y की वैल्यू चेंज हो रही है, y की वैल्यू चेंज हो रही है, तो कैसे सर चेंज हो रही है, तो बच्चों y बराबर मान लीजिए y की वैल्यू चेंज हो रही है टाइम के रिस्पेक्ट में, तो y बराबर टी स्क्वायर, ये फंक्शन है, तो t बराबर मतलब ये क्या है सर, t बराबर वन सेकंड पे y की डिस्टेंस कितना कवर किया होगा, वन का स्क्वायर वन मीटर कवर किया होगा, तो t बराबर टू सेकंड पे डिस्टेंस कितना कवर किया होगा, देखिए तो टू का स्क्वायर क्या होगा, डिस्टेंस कवर किया होगा फोर मीटर कवर किया होगा। तो देखो एक सेकंड में तीन मीटर कवर किया, तो तीस और एक सेकंड में डिस्टेंस, अब थ्री का स्क्वायर क्या होगा, नाइन मीटर हो गया। अब देखो पहली सेकंड में क्या होगा, तीन मीटर कवर किया, अगर यूनिफॉर्म स्पीड होती तो क्या होगा, दूसरी सेकंड में भी चार तीन सात आना चाहिए, तो नाइन आ गया। अल्टीमेट ये क्या है कि स्पीड कंटिन्यू मतलब डिस्टेंस कंटिन्यू एक पहली सेकंड में तीन मीटर कवर किया, दूसरी सेकंड में पांच कर दिया। अब मान लो तीन से चार सेकंड के बीच की बात करूं तो डिस्टेंस क्या होगा, फोर का स्क्वायर क्या होगा, सिक्सटीन मीटर, सिक्सटीन माइनस नाइन मतलब सात मीटर का गैप हो गया। तो कंटिन्यू बड़े बड़े जंप ले रहा है, तो स्पीड बढ़ रही है। तो मैं बोलूं सर चौथी सेकंड पे t बराबर फोर सेकंड पे मेरी स्पीड क्या होगी, तो अभी हमने स्पीड फाइंड करने के लिए मैं बताया तुम लोग को इसका क्या बताना है, स्लोप बताना है। ये इसका कॉमन फॉर्मूला बताया d y upon d t.
Y में चेंज टाइम के रिस्पेक्ट में, तो ये y की वैल्यू हमारे पास है क्या है, टी स्क्वायर। अब इसका फॉर्मूला होता है, क्या होता है, फॉर्मूला होता है, कोई भी इसको डिफरेंशिएट करना है टाइम के रिस्पेक्ट में y को डिफरेंशिएट करने के लिए कॉमन फॉर्मूला है। मान लीजिए y बराबर t रेस टू एन है, n की जगह कोई भी नंबर आ सकता है, तो क्या करना है इसको डिफरेंशिएट करने के लिए बच्चों याद रखना, या n को आगे ले लो या n से कम हो जाएगा, n minus one हो जाएगा। समझ में नहीं आया सर? देखो y बराबर बच्चों मान लो x रेस टू थ्री था, तो इसको क्या कर देना है, या t है, चलो t रेस टू क्यूब था, तो dy upon D T, तो क्या करना है, थ्री को आगे ले लेने का, यहाँ उससे कम कर देने का, वहां उससे क्या कर देने का, कम कर देने का। वहां पे मान लो y बराबर t रेस टू हंड्रेड दिया है, तो आपको क्या कर देना है, dy upon D T में इसको हंड्रेड को क्या ले लो, आगे ले लो, वहां क्या उससे कम कर दो, मल्टीप्लाई क्या होगा नाइनटी नाइन हो जाएगा। तो ये जो पावर दिया उसको आगे ले लो, वहां पे क्या होगा जो है उसमें से कम कर दो। और क्लियर करवा दीजिए सर। मान लो x raise to ninety nine दिया है, तो क्या कर देना है, अब क्या दिया t raise to ninety nine दिया है, तो dy by D T ninety nine को क्या ले लेंगे बच्चों, आगे ले लेंगे और वहां क्या कर देंगे, कम कर 98 कर देंगे। अभी समझ में आई बात। तो अब देखो यहाँ पे क्या कर देना, टू को आगे ले लो और वहां उसमें टू में से कम, मतलब क्या होगा वन आ गया, तो स्पीड आ गई। अब कौन से टाइम पे आपको बात फाइंड करना है, स्पीड बराबर टी बराबर फोर सेकंड पे फाइंड करनी है, तो स्पीड एट टी बराबर क्या होगा फोर सेकंड पे क्या होगी, देखो तो टू इंटू क्या होगा फोर, टू फोर या eight, eight metre per second speed होगी। ये आई, समझ में आई बात तुम लोग को बच्चों? अब सर कुछ क्लियर अभी नहीं हो रहा है, देखो और सवाल करवाता हूं। मान लीजिए बच्चों y की वैल्यू चेंज हो रही है, टी स्क्वायर टी क्यूब दिया है, आपको मुझे स्पीड फाइंड करो, ये डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है, ये क्या दिया डिस्टेंस है, डिस्टेंस चेंज हो रहा है टाइम पे, तो स्पीड फाइंड एट टी बराबर चौथी सेकंड पे स्पीड क्या होगी, चलो या पांच सेकंड, पांचवी सेकंड पे स्पीड है क्या होगी। तो पहले क्या करेंगे, स्पीड फाइंड करने के dy by D T, dy by D T करेंगे तो क्या होगा, जो यहाँ पावर है उससे आगे ले लेगा, आगे ले लिया मतलब क्या होगा थ्री हो गया, यहाँ है उससे कम हो गया, यहाँ है उसको आगे ले लेंगे, यहाँ उससे कम हो जाएगा। अब कौन सा पांचवी सेकंड, तो बच्चों फाइव का स्क्वायर क्या होगा सर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव थ्री जा क्या होगा सेवेंटी फाइव मीटर पर सेकंड हो गया। ये क्या हो गया स्पीड आ गई। और एक सवाल करवा दूं, अगर मान लीजिए स्पीड क्या फॉर्मूला बच्चों T raise to four plus T square ऐसा दिया है, ठीक, और आपको पूछा फाइंड स्पीड एट टी बराबर दो सेकंड पे स्पीड बताओ, डिस्टेंस चेंज हो रहा है इसके हिसाब से, टाइम पहला वन हो तो वन रख देना है, टू हो तो टू रख देने का, तो क्या कर देने D Y by D T. अब यहाँ क्या कर दो, वो फोर है वो आगे ले लो, तो फोर आगे आ गया तो क्या होगा, थ्री पावर हो जाएगा, ये टू आगे आएगा तो क्या होगा, टू टी हो गया। अब क्या रख देने का, टी बराबर टू सेकंड रख देंगे, ठीक है, तो फोर टू का क्यूब प्लस क्या होगा, टू इंटू टू, तो टू का क्यूब एट, एट फोर जा thirty two, thirty two plus four क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स मीटर पर सेकंड। ये क्या होगा, स्पीड आ गई, thirty six metre per second speed आ गई, किससे, टी बराबर दो सेकंड पे। दूसरी सेकंड पे क्या हो गई, थर्टी सिक्स मीटर पर सेकंड आ गई। सिमिलरली उसके जैसे इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी क्या होगा, देखो इंस्टेंटेनियस स्पीड तो बताया, पर्टिकुलर पॉइंट पे स्पीड क्या होगी तो उसको इंस्टेंटेनियस स्पीड कहेंगे। इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी भी सेम कहानी बच्चों, पर्टिकुलर पॉइंट पे वेलोसिटी क्या होगी तो उसको कहेंगे, मान लीजिए यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट एस है, डिस्प्लेसमेंट एस दिया है तो डिस्प्लेसमेंट को एस से डिनोट कर दिया, वहां पे डिस्टेंस था तो डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट एस, और यहाँ पे बच्चों टाइम है, टाइम टी, टाइम को टी से डिनोट कर दिया, ओके। और ये डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ कुछ ऐसे जा रहा है, तो पर्टिकुलर पॉइंट पे, पर्टिकुलर, अब देखो हर जगह थीटा सेम हो रहा है, तो सेम वे पर्टिकुलर पॉइंट पे हम जो निकालेंगे ये ds और dt, तो ये ds अपॉन dt मतलब उसका tan theta, ये क्या बताएगा ds अपॉन dt बच्चा बताएगा क्या, वेलोसिटी, वेलोसिटी क्या बताएगा ds वेक्टर फॉर्म में इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी बताएगा, बराबर सेम। तो Instantaneous Acceleration हो तो भी वही है, Instantaneous Acceleration बराबर एक्सेलरेशन का फॉर्मूला भी जनरल एक्सेलरेशन क्या बताया था, v two sorry v minus u upon t बताया था वेक्टर फॉर्म में से। तो ये Average Acceleration था, पर Instantaneous Acceleration हो इंस्टेंटेनियस तो क्या करेंगे, वेलोसिटी को डिफरेंशिएट करेंगे किसके टाइम के रिस्पेक्ट में, ये क्या बताएगा Instantaneous Acceleration बताएगा। तो तीन फॉर्मूला पढ़े, ठीक है। तो वेले जैसे स्पीड का इंस्टेंटेनियस स्पीड की बात करो, स्पीड का तो क्या बताया था dy upon D T, distance को टाइम से डिवाइड करेंगे, वेलोसिटी निकाले इंस्टेंटेनियस तो क्या आएगा ds अपॉन dt करेंगे, डिस्प्लेसमेंट को टाइम से डिवाइड करेंगे, एक्सेलरेशन निकालना है तो क्या होगा वेलोसिटी को टाइम से डिफरेंशिएट करेंगे, ठीक है तीनों। अब देखिए पीवाईक्यू सारे क्या, PYQ previous year question cover करवाते बच्चों, क्या दिया है JEE मेन 2022 का सवाल दिया है। देखियो टी और एक्स के बीच में एक रिलेशन दिया है, एक्स का रूट है उसको वन बाई टू पावर दूंगा। अब dx अपॉन dt पूछा, dt अपॉन dx नहीं है तो क्या कर दिया, एक बार मैं स्क्वायर कर देता हूं। अब यहाँ टी स्क्वायर कर दिया तो यहाँ स्क्वायर हो जाएगा तो ये हट जाएगा, क्या होगा एक्स हो जाएगा, क्योंकि इसका एक्स का वन बाई टू होगा तो एक्स हो गया। अब इसका मैं ऐसे लिख सकता हूँ एक्स बराबर टी स्क्वायर है, ओके। अब इसको डिफरेंशिएट करना है किसके टाइम के रिस्पेक्ट में, तो क्या करेंगे dx अपॉन dt बच्चों, जो टी स्क्वायर है टू आगे आ जाएगा तो क्या होगा टू, वन पावर हो जाएगा। कितने सेकंड पे टी बराबर फोर पे पूछा, टी बराबर फोर, तो टाइम की वैल्यू क्या रख देंगे, फोर रख देंगे। ओके, तो फोर टू एट मीटर पर सेकंड आ गया। ओके, सॉरी यूनिट यूनिट नहीं है, एट की वैल्यू है, तो आंसर कौन सा होगा, एट होगा। तो कौन सा हमारा नंबर है बच्चों, आंसर नंबर सी है, सी सिंपल, बराबर। JEE मेन 2022 का सिंपल क्वेश्चन बच्चों। ओके, आगे लेके चलो तुम लोग को कौन सा सवाल सर दिया है, JEE मेन 2023 का सवाल रिसेंटली अभी पूछा गया सवाल दिया है। ओके, क्या दिया है देखो, डिस्टेंस चेंज हो रहा है, डिस्टेंस, डिस्टेंस को एक्स से डिनोट कर दिया, टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज हो रहा है। टी की वैल्यू वन रखो तो डिस्टेंस कुछ और होगा, टी की वैल्यू टू रखो तो डिस्टेंस कुछ और होगा, तो टाइम के रिस्पेक्ट में डिस्टेंस चेंज हो रहा है। ओके, तो वेलोसिटी पूछी है, वेलोसिटी पूछी कौन से पांच सेकंड पे। वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है अभी देखो, डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाय टाइम। अब स्ट्रेट पाथ में चलता होगा तो डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट सेम ही होता होगा, तो अब यहाँ ये डिस्टेंस का हो गया, डिस्प्लेसमेंट का हो, तो यहाँ एक्स से डिनोट कर दिया है, तो मैं क्या कर देता, डी एक्स अपॉन डी टी कर दिया। Okay, d by d t four t square. Okay, अब देखो कांस्टेंट का डिफरेंशिएट नहीं होगा, कांस्टेंट कांस्टेंट है, उसका डिफरेंशिएट नहीं होगा, उसको बाहर निकाल दो, फोर को बाहर निकाल दो, d by d t t square. अभी समझा था टी स्क्वायर, यहां जो पावर होगा आगे आ जाएगा और उसकी जगह क्या होगा, वन हो जाएगा। ओके, तो फोर यहाँ टू आगे आ जाएगा और उसकी जगह क्या होगा, उसमें से कम हो जाएगा, मल्टी वन हो गया, तो फोर टू जा क्या होगा, एट टी हो गया। ओके, तो v बराबर क्या हुआ, एट टी हुआ। कौन से सेकंड पे, तो t बराबर फाइव सेकंड पे, तो वेलोसिटी t बराबर फाइव पे। ओके, एट फाइव जा फोर्टी, फोर्टी मीटर पर सेकंड, तो क्या आ गया, फोर्टी मीटर पर सेकंड आ गया। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन है सर, तो आंसर बच्चों क्या दिख रहा है, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है आंसर, बराबर सिंपल है। ओके सर, नेक्स्ट कौन सा है, नेक्स्ट अगेन JEE मेन 2023 का सवाल दिया है बच्चों, दूसरी शिफ्ट में पूछे गए सवाल हो गए। डिस्प्लेसमेंट को एस से डिनोट किया, एस बराबर 2.5 टी स्क्वायर दिया है सर, एस बराबर क्या दिया बच्चों, 2.5 टी स्क्वायर दिया है। ओके ओके, और वेलोसिटी स्पीड पूछी है, ठीक है। अब यहाँ डिस्टेंस, सॉरी डिस्टेंस को एस से डिनोट कर दिया, डिस्टेंस एक्स से डिनोट किया, स्पीड पूछिए। अब देखो कौन से टाइम इंस्टेंटेनियस निकालेंगे, कांस्टेंट टाइम एवरेज निकालेंगे। अब आपको कभी भी ऐसा बोला गया ना एट फाइव सेकंड, और लास्ट क्वेश्चन में क्या था एट फाइव सेकंड, पांचवी सेकंड पे क्या होगी, इसका मतलब इंस्टेंटेनियस होगा। जीरो से पांच के बीच में क्या होगी, तो एवरेज होगी, बराबर। ओके, तो पांचवी सेकंड एट फाइव सेकंड, तो स्पीड बराबर क्या होगा, distance upon D S upon D T, क्योंकि इंस्टेंटेनियस की बात क्या है, ठीक है। तो d by D T, S की वैल्यू क्या दी है सर, तो बच्चों 2.5 टी स्क्वायर दिया है। अब देखो कांस्टेंट है, उसको बच्चों आगे ले लेना है, कांस्टेंट को क्या ले लो, आगे ले लो, तो टी स्क्वायर का डिफरेंशिएट क्या होगा, टू टी हो जाएगा, तो इसको क्या कहेंगे, फाइव टी कहेंगे। ओके, स्पीड आ गई फाइव टी। अब कौन से टाइम पे, देखो ये जनरल फॉर्मूला है, पर टाइम की वैल्यू क्या दी है, फाइव सेकंड, तो स्पीड टी बराबर क्या होगा, फाइव, तो फाइव इंटू फाइव क्या हो जाएगा sir, twenty five metre per second हो गया। क्या हो गया, twenty five metre per second, पच्चीस मीटर पर सेकंड। तो कौन सा ऑप्शन है सर ये बच्चों, आंसर क्या आपका दिख रहा है, डी नंबर का दिख रहा है। ओके सर, तो आंसर क्या होगा, डी होगा। सिंपल कहानी समझ में आई बच्चों, ठीक है। आगे लेके चलो तुम लोग को, कौन सा सर नेक्स्ट क्वेश्चन है, JEE मेन 2023 का सवाल है, दूसरे अलग अलग सब रिसेंटली पूछे गए सवाल है सब। ओके, पोजीशन चेंज हो रही है टाइम के रिस्पेक्ट में, ओके ठीक है। तो आप देखो पोजीशन चेंज हो रही है, डिस्प्लेसमेंट का टर्म दिया है five t square minus four t plus five, ये पोजीशन चेंज हो रही है। तो टी बराबर वन रखोगे तो पोजीशन कुछ और मिलेगी, टी बराबर टू रखोगे तो वहां पे पोजीशन होगी, टी बराबर थ्री रखोगे तो वहां पे पोजीशन होगी। तो आपको पूछा भाई वेलोसिटी बताओ, तो वेलोसिटी का फॉर्मूला सर यह होगा d x upon d t हो जाएगा। Okay, d by d t five t square minus four t plus five, okay ठीक है। तो इसको कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे बच्चों, तो देखो तो फाइव टी स्क्वायर को एक बार कर देंगे, एक बार फोर टी को कर देंगे, एक बार फाइव को कर दे, तो एक बार स्टेप बढ़ा देता हूँ, d by d t five t square, okay sir, minus d by d t four t आएगा plus d by d t five आ गया, ओके सर, ओके ये क्या आ गया, वेलोसिटी आ गई। अब यहाँ पे फाइव को आगे ले लो, टी स्क्वायर का क्या हो जाएगा सर, टू टी हो जाएगा, क्योंकि यहाँ टू आगे आ जाएगा और वहां कम हो जाएगा, ओके माइनस अब फोर, फोर को आगे, अब देखो टी का टी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट क्या होगा, अगर मैं बोलूं डी बाई डी टी, ठीक है, कुछ नहीं तो क्या होगा, वन पावर होगा, <coughs> कुछ तो वन होगा, तो देखो वन आगे आ जाएगा, उसमें वन में से वन कम हो गया जीरो, तो किसी का जीरो पावर क्या होगा, वन हो जाएगा, तो आंसर क्या होगा, वन। समझ में नहीं आया sir. D y upon d t, y का कुछ नहीं तो वन पावर का, तो अभी हमारा लो क्या कहते हैं, वन आगे आ जाएगा, वहां क्या होगा, वन में से वन जीरो, तो किसी का जीरो पावर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ओके। तो यहाँ पे इसका four D T by D T क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ओके, अब देखो टेन क्या बचा, constant, d by D T बराबर फाइव। इसका मतलब क्या कर, देखो dt के रिस्पेक्ट में ध्यान देखिए, छोटे से टाइम के रिस्पेक्ट में फाइव में कितना चेंज आ रहा है। इसका मतलब यही है कि भाई छोटे से टाइम के रिस्पेक्ट में फाइव में कितना चेंज है, फाइव तो कांस्टेंट है, फाइव में कोई चेंज ही नहीं आ रहा है। ये टी वेरिएबल है, ये वेरिएबल है, उसकी जगह अलग अलग वैल्यू पुट कर सकते हैं। कांस्टेंट कांस्टेंट होता है, कांस्टेंट में कोई चेंजेस नहीं है, तो इसका आंसर कांस्टेंट में नो चेंजेस, तो क्या आ गया जीरो, क्या आ गया जीरो आ गया, तो ये क्या हो गया जीरो। ओके, तो क्या आ गया टेन टी माइनस फोर, तो वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या है सर, टेन टी माइनस क्या आ गया फोर। अब कितने टाइम में, देखो टाइम की वैल्यू क्या दी है टू सेकंड, तो टी बराबर क्या रख देंगे बच्चों, टी बराबर टू रख देंगे। ओके, तो टेन टू जा ट्वेंटी माइनस फोर, तो क्या आएगा सिक्सटीन मीटर पर सेकंड। तो देखो कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, सिक्सटीन मीटर पर सेकंड, ये सी नंबर का दिख रहा है। कौन सा आंसर आएगा बच्चों, सी नंबर का रहेगा, तो आंसर will be सी। ठीक है, सिंपल कहानी। ओके, दो बार पूछा गया, NEET 2016 में भी पूछा गया, JEE मेन 2022 का सवाल, दोनों दो साल दो बार पूछा गया, NEET का भी है, JEE मेन का दोनों बार पूछा गया। क्या सवाल देखिए, दो कार है P N Q starting from a point, एक सेम पॉइंट से स्टार्ट कर at the same time, same time में in a straight time and the position, अब एक्स की मतलब पी कार की पोजीशन चेंज हो रही है टाइम के रिस्पेक्ट में और क्यू कार की पोजीशन चेंज हो रही है टाइम के रिस्पेक्ट में, पी एन ये दोनों का रिलेशन दिया, टाइम की वैल्यू चेंज करते जाओगे उसके हिसाब से पोजीशन बताएगा। What time they car है वह सेम वेलोसिटी, अब वेलोसिटी कौन सी टाइम में सेम होगी, तो वेलोसिटी सेम होगी तो बच्चों पी पॉइंट की वेलोसिटी पी कार की, तो मैं क्या करूंगा डी एक्स अपॉन क्या कर डी टी, इसको टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करूंगा। हेलो,
હા કેટલી વાર?
अच्छा लास्ट क्वेश्चन करूं, साला हो जाओ।
હા સર.
तो क्या करेंगे, सबसे पहले इसको डिफरेंशिएट करेंगे और इसको डिफरेंशिएट करेंगे। तो यहां डिफरेंशिएट करोगे तो पी कार की वेलोसिटी मिलेगी, इसको करेंगे तो क्यू कार की वेलोसिटी, पी एन क्यू की वेलोसिटी इक्वल है तो कंपेयर करेंगे तो टाइम की वैल्यू मिलेगी। देखो तो बच्चों पी की वेलोसिटी तो क्या आएगा डी एक्स पी अपॉन क्या आएगा डी टी आ गया। ओके, तो डी बाई डी टी इसको कहेंगे बच्चों A T plus B T square कहेंगे। ओके ठीक है, अब देखो ए कांस्टेंट है तो बाहर आ जाएगा, तो D T upon D T क्या होगा अभी समझा दिया, वन हो जाएगा। ओके, इसका टी स्क्वायर का डिफरेंशिएट क्या बन जाएगा तो टू टी आ जाएगा। तो ये बना A plus two B T, ये किसकी वेलोसिटी है, पी कार की वेलोसिटी है। ओके, सिमिलरली बच्चों क्यू कार की वेलोसिटी निकालनी है तो क्यू कार की वेलोसिटी क्या कहेगा तो D X Q अपॉन क्या करेंगे, dt करेंगे। ओके, इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या होगा, एफ टी का डिफरेंशिएट क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा। टी स्क्वायर का डिफरेंशिएट क्या हो जाएगा, तो टू टी हो जाएगा। ये किसकी, क्यू कार की वेलोसिटी आई। अब ये दोनों वेलोसिटी इक्वल हो रही है, कौन से इक्वल हो रही है, तो हम क्या करेंगे, velocity of P is equal to क्या करेंगे, वेलोसिटी ऑफ क्यू। ओके, तो देखो A plus two B T is equal to बच्चों क्या कर देंगे, एफ माइनस टू टी आएगा। अब टी फाइंड करना है तो टी को एक तरफ लेके सब्जेक्ट बना देंगे। ओके, तो यहाँ पे ले लिया तो टी कॉमन निकल दिया, टू बी प्लस टू आ गया, किस तरफ, इस तरफ ले लिया, उस तरफ क्या होगा, एफ माइनस ए आ गया। ओके, तो टी की वैल्यू क्या आ रही है, F minus A upon two B plus one. Okay, ये आंसर आया। अब चेक को कौन सा आंसर है, ये बच्चों बी नंबर का दिख रहा है, तो आंसर क्या होगा बच्चों, बी फॉर बॉम्बे, ये हमारा आंसर होगा, ये आंसर है। ठीक है, अभी वो आगे है, देखो कुछ कुछ नहीं है। ओके, तो अब देखो ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जहाँ पे जाना या लेक्चर्स की डीपीपी अपलोड किया होगा एज वेल एज लेक्चर्स की नोट मिलेगी, बराबर। ये सारे पीवाईक्यू कवर करवाए बच्चों। नेक्स्ट क्लास में आगे लेके चलूंगा, तब तक मिलते रहे, मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में। पढ़ते रहिए, लड़ते रहिए, खुश रहिए। और भी बच्चों कोई भी आपको दिक्कत हो रही है, कोई भी डाउट्स आ रहा है, कोई भी चैप्टर के पर्टिकुलर पॉइंट्स का आपको रिक्वायरमेंट है, तो आप यहाँ वीडियो के कमेंट्स में जाके लिखिए। देन अदरवाइज मैं आपको हमारे यहाँ पे नंबर्स प्रोवाइड किया जाएगा, तो आपको कोई भी फाइल्स की हमारे तरफ से पॉसिबल होगा तो आपको शेयर किया जाएगा, बराबर बच्चों। और जरा सा कोई भी चैप्टर में कोई दिक्कत आई तो बराबर आपके लेक्चर्स के वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में जाके लिखिए और आप तुरंत आपको उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक पढ़ते रहिए, लड़ते रहिए, खुश रहिए।